एक बंदे की नई नई शादी होती है तो शादी के बाद उसके जो खर्चे होते हैं थोड़े से बढ़ जाते हैं। तो अब वो अपनी वाइफ के साथ डिस्कस कर रहा था कि हमारे खर्चे बढ़ गए, तो मैं अपने बॉस को बोलता हूँ कि वो मेरी थोड़ी सी सैलरी बढ़ा दे ताकि हमें ये फाइनेंशियल जो प्रॉब्लम हो रही है वो सोल्व हो जाए। लेकिन अपनी वाइफ के साथ ये वो डिस्कस इस बात को लेकर कर रहा था कि मैं अपने बॉस को कैसे कहूँ, क्योंकि उसको थोड़ा अंदर से लग रहा था कि अगर मैं कहूँगा तो मेरी सैलरी बढ़ाएंगे नहीं बढ़ाएंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो उनको बताने से, अपने बॉस को बताने से थोड़ा सा डर रहा था, हिचक रहा था। लेकिन उसकी वाइफ ने कहा कि don't worry, आपको उनको बताना चाहिए, आप उस चीज़ के लायक हो कि आपके जो बॉस है वो आपकी सैलरी बढ़ा देंगे, आप में काबिलियत है, आप अच्छा काम करते हो, इसलिए आपके बॉस आपकी बात को ज़रूर मानेगा। तो नाइट को ये डिसाइड हुआ, उसके हस्बैंड ने कहा कि कल सुबह मैं जाऊंगा और अपने बॉस को ये बात ज़रूर बताऊंगा। तो वो पूरे जोश के साथ सुबह अपने ऑफिस के लिए निकलता है, अपने बॉस को मिलता है और उन्हें बताता है कि उन्हें अब लगता है कि उनकी सैलरी बढ़ा देनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी टाइम से वो काम कर रहा है और काम भी अच्छा कर रहा है। तो उसके बॉस ने उसकी बात के ऊपर विचार किया और उनको जो जॉब की उनकी डिमांड थी कि उनमें उनको सैलरी इंक्रीज़ करके दी जाए, उसके बॉस ने उसकी बात को अप्रूव कर दिया, उनको सैलरी बढ़ा कर दे दिया। अब वो जो इंसान था वो बहुत ही ज़्यादा खुश था, मान लो कि सातवें आसमान में था, क्योंकि उसकी जो डिमांड थी वो पूरी हो गई थी, उनको सैलरी अगले महीने से बढ़ाकर मिलने वाली थी। तब ये बंदा पूरे दिन ऑफिस में बहुत ही ज़्यादा खुश था और अपनी वाइफ को जाकर वो कैसे बताएगा, कैसे सरप्राइज़ करेगा, उसकी वाइफ कितनी खुश होगी, इन सारी चीज़ों के बारे में वो सोच रहा था कि उसकी वाइफ तो बहुत ही खुश होगी इस बात को सुनकर कि मेरे बॉस ने मेरी सैलरी को बढ़ा दिया है। तो शाम को अपनी वाइफ के लिए गिफ्ट लेकर जाता है, क्योंकि वो बहुत खुश था और वो अपनी वाइफ को भी खुश करना चाहता था इस खुशखबरी के साथ। तो जैसे ही वो अपने घर के अंदर एंटर होता है तो वो देखता है कि अंदर से पूरा घर सजाया हुआ है। वहाँ पे एक टेबल रखा था जो खाने के लिए उसकी वाइफ ने सारी वानगियाँ डिनर टेबल के ऊपर लगाई थी, कैंडल्स लगाई हुई थी, तो पूरा इंतजाम था। उसके हस्बैंड को समझ में नहीं आ रहा था कि ये कैसे हो गया, खुशखबरी मैं सुनाने वाला हूँ और इंतजाम यहाँ से सब कुछ हो गया। हो सकता है कि ऑफिस में से किसी ने इसको इन्फॉर्म कर दिया होगा कि जो मुझे सैलरी में इंक्रीज़ मिला है, ये बात ये जान गई होगी। तो उसका हस्बैंड फ्रेश होकर डिनर टेबल पे आता है तो हर चीज़ उसकी जो पसंद की वानगियाँ थी वो टेबल पे थी, टेबल को भी सजाया हुआ था, कैंडल्स थी और उसके पास एक कार्ड पड़ा हुआ था। जो कार्ड्स उस बंदे ने उठाया तो उसमें लिखा हुआ था कि कॉन्ग्रेचुलेसन्स डार्लिंग, कि मैं जानती हूँ कि तुम्हारे बॉस ने तुम्हें सैलरी इंक्रीज़ करके दी है क्योंकि तुम इसके काबिल हो। ये डिनर टेबल, यहाँ पे लगाई हुई कैंडल्स, ये सारी वानगियाँ, घर को सजाई हुई हर रोशनी मैंने इसलिए लगाया है ताकि मैं तुम्हें बता सकूँ कि मैं तुम्हें कितना प्यार करती हूँ। तो उसको भी लगा कि मेरी सैलरी इंक्रीज होने से मेरी वाइफ भी बहुत मुझसे खुश है। तो ऐसे में उसकी वाइफ वहाँ से किचन में जाती है और उसी टेबल से एक दूसरा कार्ड उनकी नज़रों से गिर जाता है, नीचे गिरता है, लेकिन उसकी वाइफ को पता नहीं होता है कि दूसरा कार्ड वहाँ पे गिरा है। लेकिन उस बंदे ने देख लिया, उस कार्ड को उठाता है।
तो उस कार्ड में लिखा हुआ होता है कि डोंट वरी, ठीक है, अगर तुम्हारे बॉस ने अभी तुम्हारी सैलरी को इंक्रीज़ नहीं किया है तो तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हारे में जो काबिलियत है वो है ही, आज नहीं तो कल तुम्हारा बॉस ज़रूर तुम्हारी सैलरी को इंक्रीज़ करेंगे। लेकिन अभी के लिए तुम उस बात को भूल जाओ। इस डिनर टेबल को देखो, यहाँ पे लगाई हुई कैंडल्स को देखो, ये सारी तुम्हारी मनपसंद वानगियाँ है, उसको देखो, ये पूरे घर को मैंने सजाया, इनको देखो। ये हर चीज़ करके मैं तुम्हें सिर्फ इतना ही बताना चाहती हूँ कि मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, ठीक है। तुम्हारे साथ आज कुछ अच्छा है या बुरा है इससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन तुम मेरे लिए हमेशा के लिए प्राइसलेस हो। हम सबको ऐसा ही पार्टनर चाहिए जो हमें पूरी तरह से एक्सेप्ट करे। हम सबको ऐसा ही पार्टनर चाहिए जो हमारी काबिलियत के ऊपर विश्वास करे, हमारी जो भी परिस्थितियाँ होती है वहाँ पे हमें सपोर्ट करे, हारे या जीते, हमारे सुख या दुख दोनों में सपोर्ट करे। हम सब ऐसा चाहते हैं, लेकिन हमें सबसे पहले अपने आप को ये क्वेश्चन पूछना पड़ेगा कि हम खुद किसी के ऐसे पार्टनर हैं? हम चाहते हैं कि हमारे ऐसे पार्टनर होने चाहिए, लेकिन क्या हम किसी और के ऐसे पार्टनर बने हैं कभी भी? अगर आप ऐसा पार्टनर चाहते हो तो सबसे पहले किसी का ऐसा पार्टनर बनने की कोशिश करो, ऐसा इंसान बनने की कोशिश करो कि आपका पार्टनर जैसा भी है वैसा उसे एक्सेप्ट करो, जो भी कंडीशन है उन्हें सपोर्ट करो, क्योंकि आप अपने नेचर से, अपने व्यवहार से अपने पार्टनर को ऐसे ट्रीट करोगे तभी आपका पार्टनर आपको ऐसे ट्रीट करेगा। इस दुनिया का बहुत ही सिंपल रूल है मेरे दोस्त कि आप लोगों में जो बांटोगे आपको वापस वही मिलेगा। और जब रिलेशन में ये अंडरस्टैंडिंग, ये मैच्योरिटी आ जाती है तो जन्मों जन्मों तक ऐसे बंधन कभी नहीं छूटते। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, इसके बारे में कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करें, और वीडियो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप मेरे साथ Facebook पे, इंस्टाग्राम पे जुड़ना चाहते हो या मेरी ई बुक को डाउनलोड करना चाहते हो तो उसके लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखे हैं। Thank you so much.
మీకు ఈ వీడియో నచ్చినట్టయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. రెగ్యులర్ నోటిఫికేషన్స్ కోసం బెల్ బటన్ని ప్రెస్ చేయండి.